सिद्धं शुद्धं पणमिय जिणिन्दवर्णमिचन्दमकलङ्कं गुणरयणभूषणोदयं जीवस्य परोवणं वोच्छम्। गोम्मटसार जीवकांड ग्रंथराज के स्वाध्याय में अवधि ज्ञान का जो प्रकरण चल रहा है वह थोड़ा सा समझने में कठिन है, लेकिन फिर भी सुनने योग्य है, श्रवण योग्य है। क्योंकि हम देखते हैं कि जब तीर्थंकरों के द्वारा दिव्य ध्वनि के माध्यम से जब उपदेश दिया जाता है तो उसमें सभी जीव बैठे हुए रहते हैं। उत्कृष्ट ज्ञान के छह उपशम वाले भी होते हैं, मध्यम ज्ञान के छह उपशम वाले भी होते हैं, तो जघन्य ज्ञान के छह उपशम वाले भी होते हैं। जिनको जैसा समझ में आ जाता है, जितना समझ में आ जाता है, वो उससे संतुष्ट हो जाते हैं। महत्वपूर्ण ये नहीं है कि हमें क्या समझ में आ रहा है, महत्वपूर्ण यह है कि हम क्या समझ रहे हैं। क्या समझे? हम क्या समझ रहे हैं। समझ रहे हैं का मतलब हम ये समझ रहे हैं कि हाँ, ये हम जिनवाणी समझ रहे हैं, हम केवली भगवान की वाणी समझ रहे हैं। ये महत्वपूर्ण है, ना कि ये महत्वपूर्ण है कि हमें क्या समझ में आ गया, हमें क्या याद हो गया, हम क्या दूसरों को समझा सकते हैं, ये महत्वपूर्ण नहीं है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये अवधि ज्ञान का प्रकरण कल भी आपको कुछ बताया था और अभी भी ये थोड़ा सा और चलेगा। तो कल जो आपके लिए गाथा कही थी उसमें यहाँ पर ध्रुव हार का प्रमाण बताने के लिए कुछ अलग-अलग तरह से उसका प्रमाण बताया गया था। तो ध्रुव हार का मतलब तो आपको समझ आ ही गया था कि आगे आगे के द्रव्य के विकल्पों को निकालने के लिए हम जिस राशि का भाग देते चले जाते हैं पूर्व की राशि में, वह भाग देने वाली राशि ही ध्रुव हार कहलाती है और वह एक अवस्थित विरलन के रूप में निश्चित कर ली जाती है।
तो उस ध्रुवहार का प्रमाण निकालने के लिए दो तरीके से आपको बताया था कि एक तो सामान्य तरीका तो यही हो गया था कि वो सिद्धों का अनंतमा भाग ही ध्रुवहार हो जाता है। फिर एक मनोवर्गणा के माध्यम से आपको बताया गया था कि वह मनोवर्गणा के माध्यम से भी ध्रुवहार को निकालने का तरीका बताया था, तो उसमें भी यही था कि मनोवर्गणा का भी अनंतमा भाग ही ध्रुवहार हो जाता है। इसी ध्रुवहार को और समझाने के लिए गाथा आई थी आगे, ये जो लास्ट में दो गाथाएं पढ़ी थी 388 और 389, है ना, तो उसमें भी यही भाव था कि जो ध्रुवहार का प्रमाण है वैसे तो सिद्धों का अनंतमा भाग है, फिर भी जो समय प्रबद्ध को प्राप्त करने के लिए उसके निमित्त से वह कर्म वर्गणा का गुणकार का अनंतमा भाग होता है, है ना। कर्म वर्गणा के गुणकार से वह अनंतमा भाग होता है। और जो कर्म वर्गणा का गुणकार होता है वो कितना होता है, तो वो गाथा 389 में बताया था कि जो भी देशावधि ज्ञान का द्रव्य है उस द्रव्य के जितने भेद हैं यानी विकल्प हैं उनमें दो कम कर देने पर जितना प्रमाण आएगा उतने प्रमाण बराबर उन ध्रुवहार का हमें परस्पर में संवर्ग करना है, माने गुणा करना है। ये जो हमें गुणकार निकालने का एक क्रम बताया गया, यह विधि बताई गई, इसको हमें ध्यान में रखते हुए ये भी हम समझ सकते हैं कि यहाँ पर देशावधि ज्ञान के इस द्रव्य के भेद में दो कम किए, है ना। तो वो दो कम भी इसलिए किए जाते हैं क्योंकि देशावधि ज्ञान का एक तो जघन्य विकल्प और एक चरम विकल्प होता है। तो उस चरम से पहले जो द्विचरम भेद होता है उस द्विचरम भेद पर ही कार्मण वर्गणा का विकल्प आ जाता है, चरम भेद तक पहुंचने की जरूरत नहीं पड़ती है। तो एक तो वो चरम वाला कम हो गया और एक जघन्य में किसी गुणकार की आवश्यकता नहीं पड़ी, एक वो कम हो जाता है, इसलिए दो कम करके इस कार्मण वर्गणा का गुणकार निकाला जाता है। इतना आपको ध्रुवहार निकालने के लिए कल बता दिया गया था, ठीक है ना। यहां पर आपको तीन चीजों पर अभी ध्यान देना है कि यहां एक तो ध्रुवहार, एक वर्गणा और एक गुणकार, इन तीन चीजों के बारे में थोड़ा सा गणित बताया जा रहा है, है ना। तो आप इस गणित को थोड़ा सा सुन लें, जैसा लिखा है वैसा भी अगर हम पढ़ लेंगे, समझ लेंगे तो वो भी हमारे लिए पर्याप्त होगा। गाथा नंबर 390। अंगुल असंख गुणिदा खेत वियप्पाय दव्व भेदाहु खेत्तवियप्पा अवरो कस्स विशेषम हवे एथ। हाँ, क्या कहते हैं? अंगुल असंख्य भाग गुड़दा, है ना, अंगुल के असंख्यातवें भाग से गुणित। खेत वियप्पा जो क्षेत्र के विकल्प हैं, दब्ब भेदाहु वही द्रव्य के भेद हैं। खेत वियप्पा जो क्षेत्र के विकल्प हैं वो अवर उक्कस्य विशेषम, यानी जघन्य और उत्कृष्ट में जो घटाने की विधि कल बताई थी वही विधाने की विधि को विशेष कहते हैं। हवे एत्थ वह यहाँ पर होता है। अब यहाँ क्या कहते हैं कि एक तरह से जो द्रव्य की अपेक्षा से कितने भेद होते हैं, द्रव्य की अपेक्षा से कितने विकल्प होते हैं वो हमें बताए जा रहे हैं, लेकिन वो विकल्प भी हमें क्षेत्र के विकल्पों के माध्यम से बताए जा रहे हैं, है ना। एक द्रव्य की अपेक्षा से अवधि ज्ञान बताया था, एक क्षेत्र की अपेक्षा से बताया था। तो जघन्य अवधि ज्ञान का जो द्रव्य बताया था, है ना, मध्यम योग के द्वारा अर्जित जो नौकर्म, है ना, औदारिक शरीर का संचय था, वो द्रव्य था जघन्य। और जो जघन्य क्षेत्र बताया था वो भी ध्यान में रखो, जो कि सूक्ष्म निगोद लब्ध पर्याप्तक जीव की अवगाहना का प्रथम समय में उत्पन्न हुए जीव की अवगाहना, तृतीय समय में उत्पन्न हुए जीव की अवगाहना का जो भेद था वो जघन्य विकल्प था। तो उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ कहा जा रहा है कि सूच्य अंगुल के, अंगुल का मतलब यहाँ पर कौन सा अंगुल लेना, सूच्य अंगुल। सूच्य अंगुल के असंख्यातवें भाग से गुणित कर देने पर, यानी सूच्य अंगुल के असंख्यातवें भाग से गुणित क्षेत्र के जो विकल्प हैं, भेद हैं, वही द्रव्य के भेद हो जाते हैं। यानी जो हमें द्रव्य के भेद बताए जाने हैं कि कितने द्रव्य को देशावधि ज्ञान जानता है, है ना, जघन्य से लेकर के उत्कृष्ट, तो उन द्रव्य के भेदों की विकल्पों की संख्या यहाँ इस तरह से बताई जा रही है कि जो सूक्ष्म अंगुल के असंख्यातवें भाग से गुणित जो क्षेत्र था, उस क्षेत्र में जितने भेद हो जाएंगे, उसके जितने विकल्प हो जाएंगे, उतने ही द्रव्य के विकल्प जानना, है ना। अब ये सब पहले बताया जा चुका है, है ना। अंगुल का ही एक भेद है जिसे सूक्ष्म अंगुल कहते हैं, है ना। अब वो सूक्ष्म अंगुल ही व्यवहार अंगुल के रूप में यहाँ पर उपयोग में लाया जाता है। तो ये आप पुरानी कैसेटों से सुने कि घनांगुल क्या कहलाता है, सूक्ष्म अंगुल क्या कहलाता है, है ना। ये बार बार बताना असंभव है। अब यहाँ आगे कहते हैं कि वो क्षेत्र के विकल्प कितने होते हैं, तो क्षेत्र के विकल्प वही तरीका है कि अवर और उत्कृष्ट माने अवर माने जघन्य और उत्कृष्ट माने उत्कृष्ट। जैसे कल बताया था, है ना, एक था जघन्य और दस था उत्कृष्ट, तो दस में से एक घटा दो तो उसके विकल्प जो है वो नौ आ जाते हैं, है ना। और उसी को अगर हम एक और जोड़ दें उसमें तो वो दस पूरे विकल्प आ जाते हैं। तो उसी तरीके से यहाँ कह रहे हैं कि उत्कृष्ट में से जघन्य को घटा देने पर वह जो क्षेत्र के विकल्प आ जाते हैं वो क्षेत्र के विकल्पों में सूच्यंगुल के असंख्यात्मे भाग का गुणा करके उसमें भी एक जोड़ देना, तो वो सारे के सारे क्षेत्र के विकल्प जो आएंगे वो द्रव्य के विकल्प हो जाएंगे। ठीक है ना। फिर आगे कहते हैं अंगुल असंख्य भागम अवरम उक्कस्यम हवे लोगो इति वग्गण गुणगारो असंख्य धुवहार संवग्गो। अब कहते हैं कि देखो जो जघन्य और उत्कृष्ट विकल्प क्या है तो वो भी आपको यहाँ बताया गया है। अंगुल का असंख्यात्मा भाग अवर माने जघन्य विकल्प है, है ना। क्षेत्र का जघन्य विकल्प क्या है, जघन्य से क्षेत्र कितना होगा, देशावधि ज्ञान के बारे में चर्चा चल रही है। देशावधि ज्ञान जघन्य से कितना क्षेत्र जानता है, तो अंगुल का असंख्यात्मा भाग, घनांगुल का असंख्यात्मा भाग, ये वही क्षेत्र है जो सूक्ष्म निगोदी या लब्ध पर्याप्तक जीव के द्वारा घेरा जाता है, तो ये उसका जघन्य क्षेत्र है। और उत्कृष्ट कितना होता है, तो देशावधि ज्ञान का भी जो ये उत्कृष्ट क्षेत्र है यह लोक प्रमाण होता है, यानी लोक प्रमाण यह उत्कृष्ट क्षेत्र है। तो इस उत्कृष्ट में से हमें जघन्य घटाना है, जितना बचेगा वो उसके विकल्प कहलाएंगे। यदि वग्गण गुणगारो, इस तरह से वर्गणा का गुणकार असंख्यात ध्रुवहार संवग्गो, है ना, जो असंख्यात ध्रुवहारों का हम परस्पर में गुणा करेंगे वही वर्गणा का गुणकार कहलाएगा। अब ध्रुवहार अलग चीज है, वर्गणा का गुणकार अलग चीज है। तो वर्गणा का गुणकार निकालने के लिए यहाँ विधि बताई जा रही है कि असंख्यात ध्रुवहारों का जब हम परस्पर में गुणा करते हैं तो उससे जो राशि आती है वो कहलाती है वर्गणा का गुणकार। फिर कहते हैं वग्गण राशि पमाणम सिद्धाणंतिम पमाणमेत्तंपि दुगसह्य परम भेद पमाणवहाराण संवग्गो।
आगे यहाँ कहते हैं कि ये जो है वग्गण राशि प्रमाणम, यहाँ पर अब वर्गणा राशि का प्रमाण निकाल रहे हैं, है ना। सिद्धा अनंत प्रमाण मित्तम्पि, वैसे तो वो सिद्धों का अनंत में भाग प्रमाण ही होता है, फिर भी है ना, जो पी लिखा हुआ है इसका मतलब है फिर भी दुख सही परम भेद। परम का मतलब यहाँ पर है जो परमावधि ज्ञान है, देशावधि ज्ञान के बाद परमावधि ज्ञान है, उस परमावधि ज्ञान के जितने भेद हैं उनमें दो अधिक करो, है ना, और उसका जो प्रमाण आए उसने ध्रुवहार प्रमाण उसको परस्पर में गुणा करो। संवर्ग करने का मतलब उनका परस्पर में गुणा करो, उतने बराबर, यानी परमावधि ज्ञान के जितने भेद हैं उनमें दो अधिक करने पर जो प्रमाण आएगा वही ध्रुवहार का प्रमाण होगा, और उन ध्रुवहारों को परस्पर में गुणा करने पर वर्गणा राशि का प्रमाण आ जाता है। ये विशेष रूप से वर्गणा राशि का प्रमाण बताया और सामान्य रूप से सिद्धों का वह अनंतवें भाग प्रमाण होता है। इस तरह से ये वर्गणा राशि का भी यहाँ पर प्रमाण बता दिया गया। परमावहिस्स भेदा सग ओगाहण वियप्पहद तेओ इदि धुवहारम वग्गण गुणगारे वग्गणम जाने। हाँ, अब यहाँ कहते हैं कि परमावधि ज्ञान के जो भेद हैं, ये भी भेद यहाँ द्रव्य की अपेक्षा बताए जा रहे हैं। किसके ज्ञान के? परमावधि ज्ञान, क्योंकि ऊपर भी गाथा में आया था ना परमावधि के भेद प्रमाण, है ना, उसमें दो अधिक करके उतने ध्रुव हारों का परस्पर में गुणा करना है। तो यहाँ बता रहे हैं कि वो परमावधि के भेद कितने होंगे। तो यहाँ परमावधि के भेद निकालने के लिए ये संख्या बताई जा रही, ऐसे निकालना। क्या लिखा है? सग ओगाहण वियप्प हद तेऊ। तेऊ माने तेजस कायिक जीव। क्या सुने? तेजस कायिक माने अग्नि कायिक जीव। तेजस कायिक नहीं जानते हो? <laughs> तेजस कायिक को क्या बोलते हैं? अग्नि कायिक जीव, है ना। अब तो इतनी प्राकृत की गाथाएं पढ़ चुके हो, इतना प्राकृत सुनते रहते हो, तो ये कम से कम जो ये पांच स्थावर जीव हैं इनके प्राकृत में नाम तो आने ही चाहिए, है ना। जैसे पृथ्वी को प्राकृत में क्या बोलते हैं? पुड़वी। पृथ्वी को प्राकृत में क्या बोलते हैं? <laughs> पुड़वी, है ना। अग्नि को क्या बोलते हैं? तेऊ, है ना। अग्नि को क्या बोलते हैं? तेऊ। वायु को क्या बोलते हैं? वायु, ठीक है ना। और जल को तो है, जल भी बोलते हैं और आऊ भी, आऊ भी बोलते हैं, है ना। और वनस्पति को तो वनस्पति कहते ही हैं। तो इस तरह से आपको थोड़े थोड़े से प्राकृत के भी नाम कम से कम इतना पढ़ने के बाद में ये समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पर अगर तेऊ कहा जा रहा है तो तेऊ का मतलब तेजस यानी अग्नि का एक जीव, ठीक है ना। तो यहाँ ये कह रहे हैं कि अग्नि कायिक जीवों की अपनी जो ओगाहना, ओगाहना माने अवगाहना, है ना, उनके जो विकल्प माने भेद हैं, यानी अग्नि कायिक जीव भी एक प्रकार के नहीं होते हैं, उनकी अवगाहना भी अनेक प्रकार की होती हैं। तो अग्नि कायिक जीवों की अवगाहनाओं के जितने भेद हैं उनका गुणा करना है किसमें, तेजस कायिक जीवों की जितनी राशि है, है ना, मतलब वो जो असंख्यात राशि तेजस कायिक जीवों की है, उन अग्नि कायिक जीवों की राशि में उन्हीं की अवगाहना के जितने भेद हैं उन सबका गुणा करेंगे तो जितनी संख्या आएगी असंख्यात प्रमाण, वो असंख्यात प्रमाण संख्या परमावधि ज्ञान के भेदों की संख्या है। माने परमावधि ज्ञान इतने असंख्यात प्रकार के भेद वाला है। सुन रहे हैं? यानी आपने तो कह दिया परमावधि ज्ञान, तो परमावधि ज्ञान आपने समझ लिया एक प्रकार का है, देशावधि ज्ञान तो देशावधि ज्ञान एक प्रकार का है, जबकि ये एक प्रकार का नहीं है, है ना। ये मोटे मोटे भेद बताए गए हैं, देशावधि, परमावधि, सर्वावधि, ये मोटे मोटे भेद हैं। और ये भी बताया था कि सर्वावधि में कोई भेद नहीं है, वियप रहितम दु सब्बो ही, ऐसा आया था ना आगे। तो विकल्पों से रहित है, माने सर्वावधि ज्ञान में कोई भेद नहीं है, जघन्य और उत्कृष्ट उसमें कोई लिमिट नहीं है, वो एक ही प्रकार का है। परमावधि ज्ञान में भेद है, देशावधि ज्ञान में भेद है। तो देशावधि ज्ञान के भेदों की संख्या आपने जानी ली। परमावधि ज्ञान के भेदों की संख्या इतनी होती है, द्रव्य की अपेक्षा से इतने भेद परमावधि ज्ञान के हो जाते हैं जितनी अग्नि कायिक जीवों की संख्या है वो असंख्याता संख्यात होती है। और उनकी अवगाहना के जितने भेद हैं बन सकते हैं, जितने भेद हैं, जितने प्रकार की उनकी अवगाहना, उसको उससे गुणा करने पर जो असंख्यात संख्या आएगी उतने प्रकार का वह परमावधि ज्ञान होता है। आ रहा समझ में? तो इस तरह से यदि इस प्रकार से यहाँ पर ध्रुवहारम यानी ध्रुवहार का, वग्गण गुणगारम वर्गणा के गुणकार का, और वग्गणम जाने और वर्गणा को जाने माने जानो, है ना। यानी 393 गाथा में यहाँ पर ये लास्ट में बता दिया कि हमने ऊपर जो विषय का वर्णन किया था उसमें हमने क्या-क्या आपको ज्ञान दिया है। यानी एक तो ध्रुवहार का ज्ञान दिया, एक वर्गणा का गुणकार बताया और एक वर्गणा का ज्ञान दिया। तो ध्रुवहार का ज्ञान तो ऊपर हो ही चुका था। वर्गणा का जो गुणकार बताया गया था वो जो है, जो गाथा आपके लिए अभी पढ़ी थी वग्गण, इति वग्गण गुणगारो, है ना, 391 नंबर की गाथा में वर्गणा के गुणकार को बताया गया और फिर 392 नंबर की गा-, गाथा में वर्गणा का प्रमाण बताया गया। इस तरह से जो बताया गया उसका लास्ट में यहाँ पर आपसे कह दिया कि हमने ये ये चीजें आपको बता दी हैं, ठीक है ना। अब आपको जो समझ में आ गई हैं तो ठीक है, नहीं समझ में आ गई हैं तो भी इतना समझना कि अभी बहुत कुछ समझने योग्य है जो हमारे ज्ञानावरणी कर्म के क्षयोपशम होने के बाद में हमको समझ में आएगा। तो उस क्षयोपशम की प्राप्ति करने के लिए हमें प्रयासरत रहना है। ऐसा भाव भी यदि हमारे अंदर चलता रहता है तो भी हम इस ज्ञान के प्रति अपनी एक श्रद्धा बनाए रख सकते हैं, है ना। अब देखें कि अवधि ज्ञान का विषय जो सूक्ष्म विषय है, क्योंकि वह जिन द्रव्यों को जान रहा है, जिस क्षेत्र को जान रहा है, वो अत्यंत सूक्ष्म है और उस विषय को हम अपने श्रुत ज्ञान के माध्यम से जानने की कोशिश कर रहे हैं। अगर हमारे श्रुत ज्ञान में ये सारा का सारा गणित चढ़ेगा तो वो तभी चढ़ेगा जब हम इसको कम से कम एक बार तो शांति से पढ़ें, फिर एक बार इसको हम फिर से दोहराएं, फिर एक बार हम इसको फिर से स्मरण करने की कोशिश करें, तब कुछ वह चीज हमारे दिमाग में चढ़ती है। हैं? समझ आ रहा है? और फिर जो है एक बार आप उसकी परीक्षा दें, तब कुछ जाकर के आपको लगेगा कि हाँ हमने कुछ वास्तव में थोड़ा बहुत सीखा है, ठीक है ना। तो ऐसा होता है, एक बार में कोई भी चीज समझ में नहीं आती। जब एक बार में समझ में नहीं आती तो उसे बार बार पढ़ कर के ही समझा जाता है, है ना। इसीलिए कहा जाता है करत करत अभ्यास के जड़ मति होए सुजान, होत सुजान। समझ आ रहा ना? करत करत अभ्यास के, अभ्यास करते रहोगे, अभ्यास करते रहोगे, बार बार पढ़ते रहोगे, बार बार सुनते रहोगे, बार बार उसका अर्थ लगाते रहोगे, तो कितनी भी जड़ बुद्धि होगी, जड़मति भी होगा, तो भी वो सुजान बन जाएगा, ज्ञानी बन जाएगा, है ना। तो क्या करना पड़ता है? अभ्यास करना पड़ता है। और अभ्यास करने के लिए आपके पास समय नहीं होता है, समझ आ रहा है? क्योंकि अभ्यास करने के लिए आपको समय लगाना पड़ता है। तो आप चाहते हैं कि बस एक बार जो हमें सुनने को मिला उसी में सब समझ में आ जाए। इतने फर्स्ट क्लास स्टूडेंट अगर आप रहे होते पूरे अपने जीवन में, तो फिर आपको कभी, है ना, क्लासरूम के अलावा, टीचरों के लेक्चर के अलावा फिर कभी ना तो बुक को रिवाइज करने की ज़रूरत पड़ती, और ना कभी फिर आपको किसी गाइड की ज़रूरत पड़ती, ना किसी कोचिंग की ज़रूरत पड़ती, ना किसी ट्यूशन की ज़रूरत पड़ती। समझ आ रहा है? लेकिन ऐसा नहीं रहा।
आपने अपनी लौकिक पढ़ाई में भी जो भी आप क्लासरूम में पढ़ के आते हो उसको भी आप बार बार पढ़ते हो कि नहीं? उसके लिए भी ट्यूशन लगाते हो कि नहीं? तो आप अलग से जो टाइम देते हो तभी कोई चीज़ें समझ में आती हैं। और यहाँ आप सब समझते हो बस एक ही बार हम क्लासरूम में बैठ जाएं और हमें सब समझ में आ जाए, तो ऐसा आपके लिए थोड़ा संभव कैसे होगा? जबकि ये तो और भी विषय कई बार हमारे अपरिचित विषय होते हैं, हमने कभी उनको सुना नहीं होता है, बाकी सब चीज़ें तो हम फिर भी सुन चुके होते हैं। तो ऐसे अवधि ज्ञान आदि के ये जो विषय हैं, यद्यपि मैं भी समझ रहा हूँ कि ये आपके लिए थोड़े से क्लिष्ट हो रहे हैं, लेकिन फिर भी श्रद्धा से एक बार सुनना भी हमें जरूरी होता है। एक बार हम आद्योपांत जिनवाणी को पढ़ लेते हैं तो भी हमें बहुत कुछ संतुष्टि होती है कि हाँ चलो ठीक है, हमने jeevkaand सुना है, jeevkaand पढ़ा है, ठीक है ना। अब उसमें क्या-क्या कांड हुए हैं ये हमें <laughs> ज़्यादा पता नहीं भी हो तो भी हमें पता है कि हाँ jeevkaand ग्रंथ में ये, ये होता था, ये ये सुना है, ठीक है ना। तो अगर आपको इतना भी पता रह जाए कि यहाँ इस प्रकरण में हमें कल और आज क्या-क्या बता दिया गया, तीन चीजें बता दी गई। यानी वो चीजें कौन-कौन सी हैं? ध्रुवहार, वर्गणा का गुणकार और वर्गणा का प्रमाण, है ना, है ना। अब ये चीजें किस लिए उपयोगी होती हैं? तो जो हम जघन्य से उत्कृष्ट जो अवधि ज्ञान के भेद हैं, विकल्प हैं, उनकी संख्या को जानने के लिए हमें इन चीजों की आवश्यकता पड़ती है। तो आगे अब जो है वो जघन्य से उत्कृष्ट भेदों की संख्या आगे बताई जाएगी, है ना, उनका वर्णन आगे आएगा। अभी तो ये उनके बीच में उपयोग करने के लिए ये जो फॉर्मूले होते हैं या जो टूल होते हैं उनके बारे में बताया जा रहा है, समझ आ रहा है ना। तो ये तीन चीजों को जानने के बाद में आगे आपको ये जो विकल्प बताए जाएंगे वो कैसे वृद्धिंगत होते चले जाते हैं उनको आप धीरे-धीरे समझेंगे। तो आज के लिए इतना ही पर्याप्त है। आपने 393 गाथा तक पढ़ लिया है।